दैनिक जीवन में हम कई प्रकार के वस्तुओं का प्रयोग करते हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि इन सभी वस्तुओं का एक अपना रूप व आकार होता है। ज्यामिति में हम विभिन्न आकृतियों के रूप व आकार का अध्ययन करते हैं एवं उनकी तुलना करते हैं। आज इस पाठ में हम कई प्रकार के वस्तुओं के रूप व आकार का अध्ययन करेंगे एवं उनकी तुलना करेंगे। मैंने कुछ पत्तियाँ इकट्ठे कर रखी हैं, आइए उनकी तुलना करें। पहले इन दो पत्तियों को देखते हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों रूप में एक समान नहीं है और आकार में भी एक बड़ा है तथा दूसरा छोटा। अब इन दो ब्लेडों को देखिए, ये रूप में समान है और आकार में भी समान है। यदि एक को दूसरे के ऊपर रखा जाए तो हम देखते हैं कि ये एक दूसरे को पूरी तरह से ढक लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसी आकृतियों को हम क्या कहते हैं? जी हाँ, ऐसी आकृतियों को हम सर्वांग सम आकृतियाँ कहते हैं। सर्वांग सम आकृतियाँ यानी वे आकृतियाँ जिनके सभी अंगों का माप समान हो यानी बराबर हो। अब हम इन दो आकृतियों को देखते हैं। ये दोनों रूप में समान हैं, परंतु आकार में एक बड़ी तथा दूसरी छोटी है। यदि छोटी वाली आकृति को बड़ी के ऊपर रखते हैं तो हम देखते हैं कि ये एक दूसरे को ढकती नहीं है, परंतु रूप में एक जैसी लगती हैं। क्या आप इन आकृतियों के बारे में जानते हैं? ऐसी आकृतियों को हम समरूप आकृतियाँ कहते हैं। आकृतियों के इस गुण को हम समरूपता कहते हैं। समरूप आकृतियों के कुछ और उदाहरण हैं। एक ही नेगेटिव से प्राप्त छोटे बड़े चित्र, एक चित्र को विस्तार यानी एनलार्ज कर विभिन्न चित्र, यह गोल सिक्के। वास्तव में सभी वृत्ताकार आकृतियाँ समरूप होती हैं, जैसे ये छोटे बड़े छल्ले या चूड़ियाँ। इसी प्रकार सभी वर्ग भी सदैव समरूप होते हैं।
आइए देखें कि क्या दो आयत भी सदैव समरूप होते हैं। इन दोनों आयतों को देखिए। इसमें बड़े आयत की लंबाई छोटे आयत की लंबाई की दुगनी है तथा बड़े आयत की चौड़ाई छोटे आयत की चौड़ाई की तिगुनी है। क्या ये दोनों समरूप हैं? दो आकृतियों के समरूप होने की एक शर्त है और वह है समरूप आकृतियों की संगत भुजाओं में समान अनुपात होता है। अभी हमने देखा कि इन दोनों आयतों में लंबाइयों में अनुपात है एक अनुपात दो, परंतु चौड़ाइयों में अनुपात है एक अनुपात तीन, अर्थात संगत भुजाओं में समान अनुपात नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह दो आयत समरूप नहीं है। आइए अब यह दो आयत देखें। इसमें बड़े आयत की लंबाई छोटे आयत की लंबाई की दुगनी है। इसी प्रकार बड़े आयत की चौड़ाई छोटे आयत की चौड़ाई की दुगनी है, यानी संगत भुजाओं में समान अनुपात है, वह अनुपात है एक अनुपात दो। इस प्रकार हम इन दोनों आयतों को समरूप आकृतियां कह सकते हैं। अब इन दो आकृतियों को देखिए, क्या ये समरूप कहे जा सकते हैं? जी हाँ, ये समरूप हैं क्योंकि इनकी संगत भुजाओं में समान अनुपात है। अब इस बड़े आकृति के कोणों को जरा दबाव डालकर हम इसे एक समांतर चतुर्भुज बना देते हैं। क्या ये अब समरूप है? जी नहीं, यह समरूप नहीं है क्योंकि समरूपता की दूसरी शर्त है समरूप आकृतियों के संगत कोण समान होते हैं। अब इन दो आकृतियों में छोटे वाले आकृति के कोण समकोण हैं, परंतु इस समांतर चतुर्भुज के कोण समकोण नहीं है, इसलिए क्योंकि संगत कोण बराबर माप के नहीं हैं, इसलिए अब ये आकृतियां समरूप नहीं कही जा सकती। अब आपने बताना है कि क्या ये दोनों आकृतियां समरूप हैं। आइए देखें। इन दोनों आकृतियों में से बड़े आकृति की भुजा छोटे आकृति की भुजा की दुगनी है, यानी संगत भुजाएं समान अनुपात में है और वह अनुपात है एक अनुपात दो।
परंतु छोटे आकृति के कोण समकोण है एवं बड़े आकृति के कोण समकोण नहीं है, यानी दूसरी शर्त पूरी नहीं उतरती, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह दो आकृतियाँ समरूप नहीं हैं। इस प्रकार रेखाखंडों से बनी दो आकृतियाँ समरूप होती हैं यदि उनमें संगत भुजाओं में समान अनुपात हो तथा संगत कोण समान हो। दो आकृतियों में अगर ये शर्तें पूरी होती हों तो वह दो आकृतियाँ समरूप कहलाती हैं। हम जानते हैं कि एक नियमित बहुभुज में सभी भुजाएँ समान माप की होती हैं तथा सभी कोण भी समान माप के होते हैं। जैसे ये पंचभुज है, इसकी सभी भुजाएँ आपस में समान माप की हैं तथा सभी कोण भी समान माप के हैं। इसी तरह यह षटभुज है, नियमित षटभुज, इसलिए इसकी सभी भुजाएँ समान माप की हैं तथा सभी कोण भी समान माप के होंगे। आइए देखें कि क्या यह दोनों नियमित षटभुज भी समरूप हैं। क्योंकि यह दोनों नियमित षटभुज हैं, इसलिए इनकी प्रत्येक भुजा आपस में एक दूसरे के बराबर होंगी। इस तरह से यदि बड़े षटभुज की एक भुजा छोटे षटभुज की एक भुजा से दुगनी है या तिगुनी है, तो बाकी भुजाएँ भी छोटे षटभुज के उसी अनुपात में होंगी, यानी संगत भुजाएँ समान अनुपात में होंगी। इसी तरह से इसके कोण बराबर बराबर माप के हैं और हम जानते हैं कि एक नियमित षटभुज में प्रत्येक कोण 120 डिग्री का होता है। इसी तरह से इस छोटे वाले नियमित षटभुज में भी प्रत्येक कोण 120 डिग्री का होगा, यानी संगत कोण भी बराबर माप के होंगे। इसी प्रकार अन्य नियमित बहुभुज जैसे पंचभुज, षटभुज, सप्तभुज, अष्टभुज सदैव ही समरूप होंगे। अब आप जान गए होंगे कि वर्ग सदैव आपस में समरूप क्यों होते हैं। समरूपता की दृष्टि से त्रिभुजों का एक अलग स्थान है। दो त्रिभुजों में यदि समरूपता का एक शर्त पूरा होता है तो दूसरा शर्त भी अपने आप ही पूरा हो जाता है। इसीलिए त्रिभुजों में समरूपता के कुछ अलग शर्तें व नियम हैं। इन नियमों को हम त्रिभुजों की समरूपता प्रमेय के नाम से अध्ययन करते हैं।
इन प्रमेयों को अध्ययन करने से पहले आइए एक बहुत ही उपयुक्त प्रमेय का अध्ययन करें। प्रमेय है मूलभूत समानुपाती प्रमेय। आइए सबसे पहले इसके कथन को देखें। इस प्रमेय का कथन है, यदि एक त्रिभुज की किसी एक भुजा के समांतर कोई रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाएँ एक ही अनुपात में विभाजित होती हैं। इस कथन को हम आकृति द्वारा इस प्रकार दर्शा सकते हैं। यह एक त्रिभुज दिया हुआ है ABC, जिसमें रेखाखंड DE BC के समांतर है। सिद्ध करना है AD बटा DB बराबर AE बटा EC। हम रचना करते हैं, D को C के साथ मिलाते हैं तथा E को B के साथ मिलाते हैं। D से एक समकोण भुजा AC पर बनाते हैं जो उसे X पर मिलता है। इस प्रकार DX समकोण बना भुजा AE पर तथा E से समकोण बनाते हैं भुजा AB पर। आइए अब इसकी उत्पत्ति करें। हम देख रहे हैं कि त्रिभुज DEB तथा त्रिभुज DEC, यह त्रिभुज तथा यह त्रिभुज, यह दोनों समांतर रेखाएँ DE तथा BC के बीच बनी हुई हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि इन दोनों का क्षेत्रफल बराबर होगा, यानी त्रिभुज DEC का बराबर होगा त्रिभुज DEB के क्षेत्रफल के बराबर। त्रिभुज DEC तथा त्रिभुज ADE को देखें। इसे हम थोड़ी देर के लिए छुपा लेते हैं और इन दो त्रिभुज को देखते हैं, DEC तथा ADE। त्रिभुज DEC का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो गुणा ई सी गुणा डी एक्स। इसी तरह से त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो गुणा ए ई गुणा डी एक्स। इसे हम लिख सकते हैं त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो गुणा ए ई गुणा डी एक्स बटा डी ई सी का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो गुणा ई सी गुणा डी एक्स, यानी त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल बराबर होगा ए ई बटा ई सी। आप देख सकते हैं कि त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल आया हमारे पास ए ई बटा ई सी। इसी तरह से हम त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज डी ई बी के क्षेत्रफल ले सकते हैं। यह बराबर होगा ए डी बटा डी बी। बिल्कुल इसी तरह से इसे हम लिख सकते हैं त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई बी। अब हम इसे सीधा सीधा लिख सकते हैं ए डी बटा डी बी। अब इन दोनों को देखिए, इसमें हमने पहले ही लिख लिया है कि त्रिभुज डी ई सी का क्षेत्रफल त्रिभुज डी ई बी के क्षेत्रफल के बराबर है, यानी यह क्षेत्रफल इस क्षेत्रफल के बराबर है। दूसरी ओर यह क्षेत्रफल और यह क्षेत्रफल एक ही है। इस प्रकार दोनों बाएँ पक्ष बराबर हैं, इसलिए दाएँ पक्ष भी बराबर होंगे, यानी ए ई बटा ई सी बराबर डी ए डी बटा डी बी होगा। आइए इसे लिख लेते हैं। ए डी बटा डी बी बराबर होगा ए ई बटा ई सी, और यही हमें सिद्ध करना था। यानी इस त्रिभुज में यह रेखाखंड डी ई यदि बी सी के समांतर है तो यह बाकी दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करेगा, यानी ए डी बटा डी बी बराबर ए ई बटा ई सी। इसी को हम एक नए रूप में भी लिख सकते हैं, ए डी बटा डी बी जमा एक बराबर ए ई बटा ई सी जमा एक। यह बना ए डी जमा डी बी बराबर ए ई जमा ई सी बटा ई सी। अब ए डी जमा डी बी बना ए बी बटा डी बी बराबर ए ई जमा ई सी, ए ई जमा ई सी बना ए सी बटा ई सी। इसका एक और रूप भी है, इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, बी डी बटा ए डी जमा एक बराबर ई सी बटा ए ई जमा एक, जिससे हमें प्राप्त होता है ए बी बटा ई ए डी बराबर ए सी बटा ए ई। इसे हम आकृति में इस प्रकार देख सकते हैं। पहले हमने सिद्ध किया ए डी बटा डी बी बराबर ए ई बटा ई सी। उसके दूसरे रूप में हमने देखा ए बी बटा डी बी बराबर ए सी बटा ई सी, और तीसरे रूप में हमने देखा ए बी बटा ए डी बराबर ए सी बटा ए ई। यह प्रमेय बहुत ही महत्वपूर्ण एवं उपयुक्त है एवं इसका विलोम भी सत्य है। अर्थात यदि एक त्रिभुज ए बी सी दिया हुआ है जिसमें यह रेखा उसकी कोई भी दो भुजा को समान अनुपात में बांटती हो तो वह रेखाखंड तीसरी भुजा के समांतर होगी। यानी इस त्रिभुज में यदि ए डी बटा डी बी है बराबर ए ई बटा ई सी अगर यह दिया हुआ है तो यह भी सत्य है कि डी ई बी सी के समांतर होगी। आइए इसे एक उदाहरण द्वारा समझें। सिद्ध कीजिए कि किसी चतुर्भुज की आसन्न भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड समांतर चतुर्भुज बनाते हैं। इसे आकृति द्वारा हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। यह एक दिया हुआ चतुर्भुज है ए बी सी डी और ई एफ जी एच मध्य बिंदु है भुजाओं A B B C C D तथा डी ए के। हमें सिद्ध करना है कि यह चतुर्भुज ई एफ जी एच एक समांतर चतुर्भुज है। इसके लिए हम रचना करते हैं। ए और सी को मिलाते हैं और अब ये दो त्रिभुज बन गए, त्रिभुज बी ए सी तथा त्रिभुज डी ए सी। त्रिभुज बी ए सी में हम जानते हैं कि बिंदु ई तथा बिंदु एफ या रेखाखंड ई एफ भुजा ए बी तथा भुजा बी सी को समान अनुपात में बांटती है, क्योंकि यह इनकी मध्य बिंदु हैं। इसलिए अभी हमने यह नियम किया कि यदि ये समान अनुपात में बांटते हैं बिंदु तो तीसरी भुजा के समांतर होंगे और उसके आधे माप के होंगे। इसी तरह से त्रिभुज डी ए सी में रेखाखंड एच जी ए सी के समांतर होंगे, क्योंकि यह इस त्रिभुज के दोनों भुजाएँ ए डी तथा डी सी को समान अनुपात में बांटते हैं। इसलिए एच जी ए सी के समांतर भी होंगे और इसके आधे माप के होंगे। आइए इसे लिख लेते हैं। रेखाखंड ए सी इस चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में बांटती है, त्रिभुज बी ए सी तथा त्रिभुज डी ए सी। त्रिभुज बी ए सी में बिंदु ई तथा बिंदु एफ भुजाएँ बी ए तथा बी सी को समान अनुपात में बांटती हैं, इसलिए रेखाखंड ई एफ ए सी के समांतर होगी।
रेखाखंड ई एफ समांतर होगी ए सी के त्रिभुज बी ए सी में। इसी तरह से त्रिभुज डी ए सी में बिंदु एच तथा बिंदु जी भुजाएँ ए डी तथा सी डी को समान अनुपात में बांटती हैं, इसलिए रेखाखंड एच जी समांतर होंगी रेखाखंड ए सी के। इस प्रकार हम देखते हैं कि ई एफ ए सी के समांतर है, एच जी भी ए सी के समांतर है, यानी ई एफ समांतर होगी एच जी के। इसी तरह से विकर्ण डी बी को बनाने पर हम देख सकते हैं कि एच ई समांतर होगी एफ जी के। इस प्रकार से यह चतुर्भुज ई एफ जी एच एक समांतर चतुर्भुज है। अब इन दो त्रिभुजों को ध्यान से देखिए। इनकी संगत भुजाएँ बराबर माप की हैं तथा संगत कोण भी बराबर माप के हैं, यानी यह दो त्रिभुज सर्वांग सम त्रिभुज हैं। पर क्या ये समरूप त्रिभुज भी होंगी? अब इन दो त्रिभुजों को देखिए। इन दो त्रिभुजों में संगत भुजाएँ समान अनुपात में हैं एवं संगत कोण बराबर बराबर माप के हैं, तो क्या ये सर्वांग सम भी होंगे? उत्तर स्पष्ट है। दो त्रिभुज यदि सर्वांग सम है तो वह समरूप भी होंगे, परंतु यह जरूरी नहीं कि दो आकृतियाँ या दो त्रिभुज जो समरूप हैं वो सर्वांग सम भी होंगे। इस प्रकार आज हमने देखा कि दो आकृतियों के समरूपता से हमारी क्या अभिप्राय है और समरूपता की क्या शर्तें हैं। दो त्रिभुज के समरूप होने के लिए कुछ अलग शर्तें हैं, कुछ अलग प्रमेय हैं, जिनके बारे में हम अगले अध्याय में पढ़ेंगे।